हेलो एट क्लास तो आज हम देख रहे हैं थर्टीन चैप्टर sanskrit grammar में। संस्कृत रीडर कंप्लीट हो गई है। sanskrit grammar में देखो अशुद्धि संशोधन। तो वैसे तो ये अशुद्धि संशोधन हम जब चैप्टर पढ़ते हैं उसमें ध्यान देने के लिए बातें आती है, है ना, कि हम किसी शब्द का अर्थ कैसे ध्यान में रखें, उसके वचन, कारक, कर्ता, क्रिया, लिंग, ये शब्द, ये सारी सब चीजें ध्यान में रखनी होती है। तो वाक्यों में कई प्रकार की अशुद्धियाँ होती है, तो उन्हें अच्छे से देख के शुद्ध करना पड़ता है। जैसे हिंदी में तो आप लोग कर ही लेते हो, तो संस्कृत में भी बस हिंदी के जैसे ही रूल होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि इसमें होती है कर्ता या क्रिया संबंधी अशुद्धियाँ हो सकती है, लिंग के संबंधी अशुद्धि हो सकती है, या वचन के संबंधी अशुद्धि हो सकती है, कारक और विभक्ति संबंधी अशुद्धि हो सकती है, और शब्दों एवं धातु के रूप संबंधी अशुद्धियाँ हो सकती है। तो इसमें अब मैं बताती हूँ आपको क्या करना है। आपको कर्ता और क्रिया तो पता ही है कि कर्ता क्या होता है, क्रिया क्या होता है, और लिंग, लिंग भी आपको पता ही होता है कि कौन पुल्लिंग है, कौन स्त्रीलिंग है और कौन नपुंसकलिंग है, ठीक है। आपको इसमें वचन का भी ध्यान रखना होता है कि ये एक वचन है, द्विवचन है या बहुवचन है। संस्कृत में तीन वचन होते हैं ना, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, तो आपको उसका भी अच्छे से ध्यान रखना होता है, ठीक है। और कारक और विभक्ति वाला हमने चैप्टर पढ़ रखा है, तो उसको आपको अच्छे से याद होना चाहिए। और शब्द रूप और धातु रूप भी आपको अच्छे से याद होंगे, लर्न होंगे, तब आप किसी भी वाक्य को अच्छे से शुद्ध कर सकते हो। आपको पता रहेगा कि यहाँ पर क्या अशुद्धि चल रही है, ठीक है। तो आप ये सारी चीजें अच्छे से लर्न करोगे, फिर आप ये अच्छे से पढ़ोगे। जितने भी आपके अशुद्ध वाक्य हैं और फिर उनको शुद्ध कर रखा है, तो आप उसको अच्छे से देखोगे। लिंग संबंधी अशुद्धि, वचन संबंधी अशुद्धियाँ, शब्द एवं धातु रूपों की अशुद्धियाँ और ये अभ्यास प्रश्न। तो इसमें समझाने लायक कोई चीज है नहीं, वो आप पाठ पढ़ते हैं तब भी आपको ध्यान में रखनी होती है ये चीजें। तो आप क्या करोगे, एक बार इस चैप्टर को अच्छे से देखोगे, जो वाक्य दे रखे हैं वो आप क्या करोगे, अच्छे से पढ़ोगे और उनको वापस शुद्ध करने की कोशिश करोगे। पहले आप खुद से शुद्ध करो, फिर आप यहाँ से मैच करोगे कि आपका शुद्ध हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये आपके खुद के लिए पढ़ने योग्य चीज है और इसके आगे वाला पाठ भी आपके खुद के लिए पढ़ने लायक है। अनुवाद प्रकरणम, कि आप किसी भी वाक्य को, संस्कृत का कोई वाक्य उसकी हिंदी कैसे बना सकते हैं या हिंदी में दे रखा तो उसका संस्कृत कैसे कर रखे हैं। तो दोनों पाठों में सेम ही चीजें हैं आपको ध्यान रखने लायक, ठीक है ना? तो आप आज क्या करोगे? तेरह और चौदह, ये दोनों पार्ट क्या करोगे? रीड करोगे। समझ में आ गया? अच्छे से रीड करोगे और बाद में इनका अभ्यास जो है वो वाला आप अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश करोगे। अगर सॉल्व नहीं हुआ आपसे तो वापस आप चैप्टर रीड करोगे। ठीक है? क्योंकि ये दोनों चैप्टर आपको अच्छे से मैंने समझा रखे हैं कि जब हम पढ़ते हैं तब या मैंने धातु रूप करवाए हैं, कारक समझाया आपको तो शब्द रूप करवाए हैं तो ये मैंने चीज़ें करवाई हैं, वो आप लर्न करोगे ना, तब ये दोनों आपके क्लियर होंगे। तो आप एक बार चैप्टर रीड करोगे अच्छे से और फिर इनको सॉल्व करने की कोशिश करोगे अभ्यास प्रश्न जो है वो उसका। ठीक है?